जय हिंद मेरे प्यारे दोस्तों, NEXT AIM पर आपका स्वागत है। देखिए reserve bank of India RBI के अंतर्गत आप लोग के लिए जूनियर इंजीनियरिंग के लिए civil और Electrical बेस के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट अपडेट कर दिया गया है। जो भी इंफॉर्मेशन होगा शॉर्टली रूप से मैं यहाँ पर प्रोवाइड करूँगा, वो चीज़ को आपको यहाँ पर ध्यान में रखना है, ठीक है। इससे पहले हम आगे बढ़ें, यदि आपके द्वारा हमारे इस चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिएगा तथा बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि जो भी कंटेंट जो भी इन्फॉर्मेशन हमारे द्वारा आप लोग के लिए प्रोवाइड किया जाता है तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास टाइम पर उपलब्ध हो जाएगा। शॉर्टली रूप से देखिए यहाँ पर रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के अंतर्गत पे जूनियर इंजीनियरिंग के लिए इंजीनियर्स के लिए, ठीक है, जूनियर इंजीनियर्स के लिए इंजीनियरिंग बेस के लिए civil और Electrical जिसका डिपार्टमेंट है उसके लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर आपको फॉर्म भरना है तो आप क्या कर सकते हैं, triple W dot R B I dot O R G dot in पर जाकर क्या कर सकते हैं, पूरा नोटिफिकेशन देख सकते हैं और वहाँ पर से फॉर्म भर सकते हैं। इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन को ही हम बात करेंगे, जैसे कि मैंने बता दिया सबसे पहले जूनियर engineer के लिए इंजीनियरिंग बेस के लिए civil Electrical के लिए यहाँ पर रिक्रूटमेंट अपडेट है। वेबसाइट इसका क्या है, triple W dot R B I dot O R G dot in पर जाकर आप देख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए इंपॉर्टेंट डेट यहाँ पर निकल के आता है कि जो लिखा गया है यहाँ पर इंपॉर्टेंट डेट्स, तो आपका जो वेबसाइट जो लिंक ओपन है वो ओपन कर दिया गया है, जून 9 जून को ओपन कर दिया गया 2023 में। आप 30 जून तक इस फॉर्म को भर सकते हैं। और payment of examination fees online की बात करें तो जून 9 जून से आपका पेमेंट भी जिस दिन से आप फॉर्म भरना स्टार्ट कर चुके हैं और जिस दिन इसका लास्ट डेट है फॉर्म भरने का 30 जून तक आप लास्ट इसका फीस पेमेंट कर सकते हैं। आपका जो टेंटेटिव एग्जाम डेट है ऑनलाइन आपका 15 जुलाई 2023 को हो जाएगा। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। बैंक के संबंधी कुछ इंपॉर्टेंट जैसे एसएससी UPSC के जो इंपॉर्टेंट एग्जाम होते हैं तो वो टाइम पर जिस डेट को दिया रहता है तो उस दिन इसका एग्जाम हो जाता है, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। अब आगे बात करते हैं इंपॉर्टेंट डेट तो यहाँ पर से निकल के आया। अब वैकेंसी की बात आता है, जो है यहाँ पर डिटेल्ड नोटिस की बात कर रहा है तो वैकेंसी की बात करें तो the Reserve Bank of India invited application from eligible जो candidates for the post maintained below, ठीक है। उनके द्वारा कह रहे हैं कि जो वैकेंसी है यहाँ पर मेंटेन्ड किया गया है। सबसे पहले बात करें तो जो जूनियर engineer civil के लिए देखिए ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और सेंट्रल रीजन, रीजन पे बांटा गया 5 से ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और सेंट्रल रीजन के बेस में, मतलब पूरा पश्चिम उत्तर दक्षिण और मध्य एरिया बेस में। तो civil इंजीनियरिंग के लिए देखिए टोटल यहाँ पर 29 पोस्ट हैं। देखिए ईस्ट वेस्ट के अंतर्गत पर टोटल 2 पोस्ट हैं और वेस्ट के लिए 11 पोस्ट हैं और नॉर्थ के लिए 8 पोस्ट है और उसके बाद में साउथ के लिए 4 पोस्ट है और सेंट्रल के लिए 4 पोस्ट है। टोटल कितनी पोस्ट होगी, टोटल कितनी होगी, 29 वैकेंसी यहाँ पर इंक्लूड होगी, ठीक है। समझ गए होंगे। जूनियर इंजीनियरिंग के बेस के अंतर्गत पे जूनियर इंजीनियर्स के लिए civil बेस के लिए कितनी पोस्ट हैं, 29 यहाँ पर वैकेंसी इंक्लूड है।
ठीक है, अगर अब बात करें तो Electrical डिपार्टमेंट बेस के अंतर्गत पे यहाँ पर भी जोन वाइज बांटा गया है, ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ और सेंट्रल बेस के अंतर्गत पे ईस्ट पे कोई वैकेंसी नहीं, वेस्ट पे चार है, नॉर्थ पे नहीं है, साउथ पर एक पोस्ट और सेंट्रल पर एक पोस्ट, टोटल छः वैकेंसी यहाँ पर इंक्लूड होगी। ठीक है, आप समझ गए होंगे यहाँ पर टोटल कितनी 35 पोस्टें इनके द्वारा दी गई हैं। ठीक है, आप देख लेना जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं तो उस बेस के अंतर्गत में यहाँ पर कितनी वैकेंसी ये आपको ध्यान में रखनी है। अब बात करेंगे, आगे बढ़ते हैं और क्या चीज़ यहाँ पर निकल के आता है। एक बार मैं शॉर्टली रूप से डिस्कस कर ही देता हूँ, बहुत चीज़ हो जाएगा, नहीं तो वीडियो लेंथी हो जाएगा, आप कर लीजिएगा। ठीक है, नहीं तो अब देखिए category wise S T S C O B C E W S हो गया, जनरल रिजर्व हो गया, टोटल है एक्स वन एक्स टू, ठीक है, एक्स सर्विसमैन के लिए एक्स वन एक्स टू बेस है, पी डब्ल्यू बी डी के अंतर्गत पे A B C D S department बांटा गया। ठीक है, अब आप देख लीजिएगा पॉज करके आराम से, मैंने यहाँ पर थोड़ा सा रोक दिया है, अब आप समझ गए होंगे। मैं वही चीज़ यहाँ पर डिस्कस करूँगा जो आपके फॉर्म भरने के लिए क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है। और चीज़ देखते हैं यहाँ पर लगभग लगभग थर्टी फर्स्ट एक इकतीस पेजों का पीडीएफ है। अब उसमें से हम उसी चीज़ को डिस्कस करेंगे आपके फॉर्म भरने के लिए जो इंपॉर्टेंट हो जाता है, नहीं तो आपका फालतू यहाँ पर टाइम खराब कर देगा पूरा का पूरा। ठीक है, और देखते हैं यहाँ पर और चीज़ आपके लिए क्या निकल के आता है। बस वही डिस्कस कर रखा है कि कैसे आप क्या चीज़ यहाँ पर कर सकते हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो आप जानते हैं, इंपॉर्टेंट क्या चीज़ होना चाहिए, कि इंडिया का होना चाहिए, नेपाल भूटान एटसेट्रा, कुछ चीज़ें क्राइटेरिया फिक्स बांटी रहती है, वो चीज़ भी आप यहाँ पर पढ़ लेना, मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा। अब इंपॉर्टेंटली रूप से एजुकेशन क्वालिफिकेशन की बात आ जाती है तो आपका एक छः दो हज़ार तेईस के बेस से, मतलब एक जून 2023 के बेस का आपका लिया जाएगा। तो जूनियर इंजीनियरिंग बेस civil के अंतर्गत पे मिनिमम थ्री ईयर्स से डिप्लोमा इन civil इंजीनियरिंग, आपका मिनिमम क्या होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए थ्री ईयर्स का, और रिकॉग्नाइज्ड इंस्टीट्यूट और यूनिवर्सिटी और board with minimum sixty five percent of marks. देखिए जनरल कैटेगरी के लिए sixty sixty five percent marks से आपके पास में क्या होना चाहिए, डिप्लोमा होना चाहिए civil बेस के अंतर्गत पे, और कैटेगरी के लिए S T S C P W B D के अंतर्गत पे फिफ्टी फाइव परसेंट होना चाहिए। Degree in civil engineering from recognised university with 55 percent marks होना चाहिए। अगर आपके पास में डिग्री है तो आपका कितना होना चाहिए, 55 परसेंट जनरल कैटेगरी के लिए, और एस टी एस सी और पी डब्ल्यू बी डी के लिए 45 परसेंट मार्क्स होनी चाहिए। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखना है। अगर बात करें तो जूनियर इंजीनियर बेस के अंतर्गत पे civil के वाले देखिए डिप्लोमा और डिग्री वाले दोनों इसके लिए एलिजिबल हैं, ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है। वही जूनियर इंजीनियरिंग बेस के अंतर्गत पे Electrical के लिए जो रिक्रूटमेंट है minimum three years diploma in electrical और electricals and electronics engineering from recognised institute base के अंतर्गत पे और यूनिवर्सिटी और board with minimum sixty percent sixty five percent marks होना चाहिए आपका डिप्लोमा में, ठीक है, जनरल कैटेगरी के लिए। और एस टी एस सी और पी डब्ल्यू बी डी के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए। और डिग्री इन Electrical और electricals and electronics engineering from recognised university with 55 percent marks में आपके पास में डिग्री होनी चाहिए जनरल कैटेगरी के लिए। एस टी एस सी और पी डब्ल्यू बी डी के लिए आपका 45 परसेंट मार्क्स यहाँ पर होनी चाहिए। देखिए एक्सपीरियंस बेस की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जूनियर इंजीनियर और जूनियर इंजीनियरिंग दोनों बेस के अंतर्गत जो civil और Electrical के लिए, तो आपके पास में अगर आप डिप्लोमा धारक है तो आपको टू ईयर्स का एक्सपीरियंस यहाँ पर होना चाहिए। अगर आपके पास में डिग्री है तो आपके पास में वन ईयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए।
वही यहाँ पे Electrical के लिए भी कहा गया है कि अगर आप Electrical डिपार्टमेंट ब्रांच है आपका, अगर आपके पास में डिप्लोमा है तो टू इयर्स का आपके पास में एक्सपीरियंस होना चाहिए, अगर आपके पास में डिग्री है तो वन ईयर्स का एक्सपीरियंस होना चाहिए और आप डीपली यहाँ पर पढ़ सकते हैं, ठीक है। और बहुत चीज़ें हैं यहाँ पर। अगर इसकी के अंतर्गत एक चीज़ हमने ये बात नहीं करी ना कि फॉर्म फीस के लिए क्या, तो जनरल ओबीसी के लिए सॉल्टी रूप से चार सौ पचास रुपये फॉर्म फीस है, एस टी एस सी और पी एस बी के लिए फिजिकल हैंडीकैप एटसेट्रा बेस के लिए पचास रुपये यहाँ पर फॉर्म फीस है। ये चीज़ भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। मैंने ढूंढा नहीं, ऊपर कहीं पर लिखा होगा इसका, वैसे वैसे मैंने शॉर्ट आपको बता ही दिया, तो ये चीज़ भी आपको नोटिस करना है, ठीक है। अगर बात करें तो जो इनका पेपर होगा तो कितने हैं, 300 मार्क्स का होना है, 150 मिनट, 150 मिनट दिया जाएगा आपको, ये चीज़ भी ध्यान रखना है। इसी के अंतर्गत बात करें तो ढाई घंटा हो गया, ठीक है। साठ साठ मिनट, साठ दूना एक सौ बीस हो गया, प्लस थर्टी करें तो कितना हो गया, दो घंटा तीस मिनट, मतलब ढाई घंटे का आपका टाइम टेबल पूरा रहेगा। इतने घंटे के अंतर्गत आपको 300 मार्क्स का यहाँ पे स्कोर है। अभी डिस्कस करते हैं कि इस चीज़ का कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, अभी देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले बात करें तो इंग्लिश लैंग्वेज के आपके 50 क्वेश्चन पूछे जाएंगे, 50 मार्क्स के आपको टोटल टाइम दिया जाएगा 40 मिनट के अंतर्गत आपको सॉल्व करनी है। दूसरे की बात करें तो इंजीनियरिंग जो है यहाँ पर डिसिप्लिन पेपर फर्स्ट है तो फोर्टी क्वेश्चन पूछा जाएगा हंड्रेड मार्क्स का, फोर्टी मिनट के अंतर्गत आपको इसको सॉल्व करनी है। और थर्ड नंबर का क्या है, इंग्लिश जो डिसिप्लिन पेपर सेकंड है, फोर्टी क्वेश्चन पूछे जाएंगे हंड्रेड मार्क्स का फोर्टी मिनट के अंतर्गत पे। और फोर्थ नंबर की बात करें तो जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग के आपके आपको कितने क्वेश्चन पूछे जाएंगे, फिफ्टी क्वेश्चन पूछा जाएगा, फिफ्टी मार्क्स का थर्टी मिनट के अंतर्गत आपको सॉल्व करनी है। टोटल एक सौ अस्सी क्वेश्चन पूछे जाएंगे आपको, थ्री हंड्रेड मार्क्स का होगा यहाँ पर और एक सौ पचास मिनट के अंतर्गत आपको सॉल्व करना है, ठीक है। और इसी के अंतर्गत पेपर सेकंड और फर्स्ट पेपर और सेकंड होगा और लैंग्वेज यहाँ पे अगल अलग अलग टेस्ट इसके अंतर्गत पे लिया जाएगा, आप उस चीज़ को भी आपको ध्यान में रखनी है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे लिखा है प्रोफिशिएंसी बेस के अंतर्गत पे, लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी बेस के अंतर्गत पे यहाँ पे क्या है, टेस्ट लिया जाएगा पूरा का पूरा। और ज़्यादा डिस्कस नहीं करूंगा मैं, आप ये चीज़ पढ़ लेना, हिंदी इंग्लिश दोनों से एलिजिबल होने चाहिए आप, और बहुत सारा नोटिफिकेशन है, उतना हम यहाँ पर कोई डिस्कस नहीं करेंगे, ठीक है। सॉलिड रूप से वैसे समझ गए होंगे जो यहाँ पर RBI के अंतर्गत पे लगभग लगभग 35 पोस्टों के लिए civil और Electrical बेस के अंतर्गत पे जो यहाँ पर रिक्रूटमेंट अपडेट कर दिया गया। तो आपके फॉर्म भरने के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन क्या यहाँ से निकल के आता था, क्या आपके पास में एलिजिबिलिटी, क्या क्राइटेरिया, क्या चीज़ बांटा गया, कब तक आप अप्लाई कर सकते हैं, कैसे आपको अप्लाई करनी है, इसकी साइड वैकेंसी क्या है, किस कैटेगरी के लिए कितनी पोस्ट है, शॉर्टली रूप से यहाँ पर डिस्कस करने की कोशिश की। लास्ट में हमने थोड़ा सा डिस्कस किया कि इसका एग्जाम जो पैटर्न क्या होगा, कैसे कैसे क्वेश्चन पूछेगा, शॉर्टली रूप से हमने वो भी यहाँ पर आप लोग के लिए डिस्कस कर दिया। उम्मीद करूँगा दोस्तों इस इन्फॉर्मेशन के अंतर्गत पर आप के लिए फॉर्म भरने के लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन पूरा मिल गया होगा और शॉर्टली रूप से आप समझ गए होंगे। यदि आज का इन्फॉर्मेशन आपको अच्छा लगता है लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिए और हमारे चैनल NEXT AIM को सब्सक्राइब कीजिएगा। वापस हम नेक्स्ट क्लास के अंतर्गत नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन पर मिलेंगे। जय हिंद, जय भारत।